हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi A4 phone में आप लोग app hide kaise कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi A4 5G phone है और इस फ़ोन में जो है आपको app hide करना है, अगर आपके फ़ोन में बहुत सारे apps हैं और किसी किसी ऐप को जो है आप लोग हाइड करके रखना चाहते हो, मतलब छिपा देना है apps को, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में किसी भी ऐप को हाइड कर सकते हो गाइस, आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। app hide करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के जो है ऐप लिस्ट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऐप देखने को मिलेगा सिक्योरिटी का, तो आपको इस सिक्योरिटी के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा हाइड apps का, तो आपको इस हाइड apps पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में जितने भी apps होंगे सब यहाँ पर शो हो जाएंगे और जिस भी ऐप को आपको हाइड करना है गाइस उस ऐप को ढूंढ लेना है। आप लोग यहाँ पर सर्च करके भी ढूंढ सकते हो या नॉर्मली ऐसे स्क्रॉल करके भी ढूंढ सकते हो। ढूंढने के बाद उस ऐप के साइड में जो ये स्विच है इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही ये जो ऐप है ये हाइड हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाने के लिए व्हाट्सअप और फेसबुक को हाइड कर देता हूँ। देख सकते हैं मैंने दोनों को ऑन कर दिया है। अभी अगर हम ऐप लिस्ट में जाके चेक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे ऐप लिस्ट में कहीं पर भी आपको व्हाट्सअप और फेसबुक देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि वो हाइड हो चुका है। और अगर आपको फिर से अनहाइड करना है तो आपको फिर से इसी हाइड apps पे जाना है और ये जो स्विच ऑन है आपको चेक करना है कौन कौन से ऐप का ऑन है। जिस भी ऐप के ऐप को आप लोग अनहाइड करना चाहते हो उसके स्विच को आपको ऑफ कर देना है। ऑफ कर दिया आपके फ़ोन में ये apps अनहाइड हो जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Redmi A4 5G phone में app hide कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।